नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Sparsh Classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक b.Ed का मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक का नाम है interdisciplinary curriculum, अंतर अनुशासनात्मक पाठ्यक्रम क्या होता है, और दूसरा आपका integrated curriculum होता है। ये दोनों करिकुलम कि, किस तरीके के होते हैं, इनका एक एग्जाम्पल्स के साथ हम इस वीडियो में देखेंगे। साथ ही साथ इनमें क्या डिफरेंस होता है उसको भी हम लेकर चलेंगे। आपने पहले जो मैंने वीडियोस अपलोड किया है, मैंने बात किया करिकुलम क्या होता है, करिकुलम आ, किस तरीके का होता है, ठीक है, सिलेबस क्या होता है, करिकुलम और सिलेबस में क्या डिफरेंस होता है, ये हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। ठीक है, हमने टाइप्स भी पढ़े थे जिसमें आपने कई तरीके के करिकुलम को पढ़ा था। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए जिनमें कि अधिकतर मेंबर्स को कन्फ्यूज़न ये है कि integrated curriculum और interdisciplinary curriculum में आपस में एग्जैक्टली में डिफरेंस क्या है, क्योंकि अगर हम दोनों को देखते हैं तो दोनों सिमिलर लगते हैं, लेकिन नहीं, सिमिलर नहीं है, दोनों में कुछ कुछ डिफरेंसेस हैं। तो वो क्या डिफरेंसेस है वो हम आज की इस वीडियो में क्लियर करेंगे। मेरी पूरी ये कोशिश रहेगी कि बिल्कुल ईजी से ईजी लैंग्वेज में एक परफेक्ट एग्जाम्पल के साथ जो है मैं आपको ये दोनों के दोनों करिकुलम जो है एक्सप्लेन कर सकूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि b.Ed में अक्सर इस तरीके का क्वेश्चन जो है आ जाता है। स्पेशली interdisciplinary curriculum जो है अक्सर शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में पूछा जाता है, तो ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करेंगे आज की इस वीडियो को। दोस्तों आपको स्क्रीन पर शो हो रहे होंगे वेरियस टाइप्स ऑफ करिकुलम, विभिन्न प्रकार के पाठ्यक्रम। ठीक है, अगर आप यहाँ पर देखना चाहें तो आपको बहुत सारे करिकुलम के टाइप्स जो हैं ऑलरेडी देखने को मिल जाएंगे, जिनको हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। ठीक है, पहले वीडियो में वीडियो का पूरी की पूरी प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है अलग से, उनके लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको। Knowledge Language and Curriculum के अंदर ये आपका टॉपिक है, तो पूरी प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं जो पहले अपलोड की हुई वीडियोस हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पर मेनली सभी के बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। हम मेनली बात करेंगे कि interdisciplinary curriculum आपका क्या होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि interdisciplinary curriculum, अंतर अनुशासनात्मक पाठ्यक्रम आपका क्या होता है, और दूसरा हम बात करेंगे integrated curriculum, एकीकृत पाठ्यक्रम क्या होता है। इन दोनों करिकुलम के बारे में बात करेंगे और इनमें एग्जैक्टली में क्या डिफरेंस है और कितनी सिमिलरिटीज है उसको हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं interdisciplinary curriculum की, अंतर अनुशासनात्मक पाठ्यक्रम की। अब क्योंकि अक्सर शॉर्ट में पूछा जाता है, एक प्रॉब्लम ये भी आती है कि मान लीजिए आप समझ जाते हैं लेकिन ये नहीं समझ में आता कि शॉर्ट आंसर में क्या लिखे, कितना लिखे। ठीक है, क्योंकि लगभग शॉर्ट आंसर में आपको दो से ढाई पेज लिखना होता है। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने कुछ नोट्स दिए हुए हैं, आपको स्क्रीन पर शो हो रहे होंगे, तो आप देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर अगर मैं इसको अपनी लैंग्वेज में समझाना चाहूँ, interdisciplinary curriculum क्या होता है। आपके पास कोई एक टॉपिक है, जब आप उस टॉपिक को अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट्स में पढ़ते हैं, तो वही आपका interdisciplinary curriculum होता है। interdisciplinary curriculum का मतलब कि बच्चों के लिए एक ऐसा पाठ्यक्रम पढ़ाया जाए, एक ऐसा करिकुलम बनाया जाए जिसमें क्या हो कि बच्चा जो है एक ही टॉपिक को अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखे, मतलब अलग-अलग सब्जेक्ट से देखे।
अब इसका मतलब क्या है, आपको काफ़ी कंफ्यूजिंग हो रहा होगा। आपने अक्सर देखा होगा, एक तरीका अगर ये है कि आप रीडिंग की क्लास में केवल रीडिंग कर रहे हैं, आपको नहीं पता कि आपके सामने क्या कंटेंट है क्या नहीं, क्या स्टोरी है क्या नहीं, कौन सा टॉपिक है कौन सा नहीं। नहीं, आपकी रीडिंग की क्लास है तो सिर्फ रीडिंग कीजिए, ठीक है। कुछ भी आपके सामने कंटेंट दे दिया, रीडिंग कीजिए, क्योंकि आपको सिर्फ और सिर्फ रीडिंग इंप्रूव करनी है, ठीक है। हिंदी की क्लास में आप हिंदी पढ़ेंगे, रीडिंग की क्लास में आप रीडिंग करेंगे, स्टोरी की क्लास में आप स्टोरी करेंगे। एक तो ये करिकुलम हो जाता है। दूसरा ये हो जाता है कि जब आपको रीडिंग कराई जा रही है तो रीडिंग में ही आपको किसी दूसरे सब्जेक्ट की कोई स्टोरी दे सकते हैं, ठीक है, दूसरे सब्जेक्ट की कोई थ्योरी दे सकते हैं। आ, आपको साइंस की कोई थ्योरी हो जो कि इंग्लिश की रीडिंग में डाल दी जाए, ठीक है, जिससे क्या हो, जब आप रीडिंग कर रहे हो तब आपको रीडिंग करने के साथ साथ उस टॉपिक का क्या मिल रहा है, दूसरे सब्जेक्ट से रिलेटेड नॉलेज भी मिल रही है, उस टॉपिक के बारे में पता चल रहा है, अलग अलग टॉपिक पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दूसरा, अगर मैं इसके बारे में आपको एक एग्जाम्पल दूँ कि सबसे बेस्ट एग्जाम्पल आपके सामने है कि आप मान लीजिए बच्चों को टूरिज़्म के बारे में बताना चाहते हैं कि टूरिज़्म क्या होता है, ठीक है, किस तरीके से वर्क करता है। आपका एक टॉपिक है टूरिज़्म, यानी कि पर्यटन स्थल के बारे में आप बच्चों को बताना चाहते हैं। तो integrated curriculum का तो यहाँ पर बात नहीं करेंगे, पहले हम interdisciplinary curriculum की बात कर रहे हैं। interdisciplinary curriculum में क्या होता है कि टूरिज़्म के बारे में, टूरिज़्म क्या होता है इस टॉपिक के बारे में आप अलग अलग सब्जेक्ट में अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, ठीक है। कैसे, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए ये यहाँ पर आपके सामने है एग्जाम्पल्स। अगर हम स्टूडेंट्स को टूरिज्म के बारे में बताना चाहते हैं कि टूरिज्म क्या होता है, पर्यटन क्या होता है, उसके बारे में हम बताना चाह रहे हैं, तो इसका इंटरडिसिप्लिनरी तरीका क्या है, अंतर अनुशासनात्मक पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग अगर हम उस वे में पढ़ाना चाहते हैं तो उसका तरीका क्या है। उसका तरीका ये है कि बच्चा टूरिज्म से कितना रेवेन्यू जनरेट होता है, ठीक है। टूरिज्म से अगर मान लीजिए किसी भी देश में कोई टूरिज्म स्पॉट है, हमारे भारत में भी अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग टूरिज्म स्पॉट्स हैं। जैसे ताजमहल का अगर हम एग्जांपल ले लेते हैं, बच्चों को ताजमहल के बारे में बताना है, ठीक है, तो ताजमहल में जो भी लोग पर्यटन करने बाहर से आते हैं, देखने घूमने आते हैं, उनसे रिवेन्यू जनरेट होता है सरकार को, ठीक है। अब वो रिवेन्यू कितना जनरेट हो रहा है, किस तरीके से जनरेट हो रहा है, इस बारे में बच्चे कौन सी क्लास में पढ़ेंगे, इस बारे में बच्चे पढ़ेंगे इकोनॉमी के क्लास में, ठीक है। इकोनॉमिक क्लास में बच्चे ये पढ़ेंगे कि टूरिज्म से कितना रिवेन्यू जनरेट होता है और किस तरीके से ये काम करता है। उसी के साथ साथ कौन से स्टेट में कौन सा टूरिज्म है, कौन सा टूरिज्म सबसे ज़्यादा फेमस है, कौन सा कम है, किस राज्य में कितने टूरिस्ट हैं, उसके बारे में हम ज्योग्राफी क्लास में पढ़ेंगे। तो मतलब एक टॉपिक है हमारा टूरिज्म, उसको हम अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, उसका हम रिवेन्यू जनरेशन भी देख रहे हैं, वो हम इकोनॉमिक्स में देख रहे हैं, उसका हम ज्योग्राफी भी देख रहे हैं कि कौन सा टूरिस्ट स्पॉट कितना बेस्ट है, कौन से स्टेट में है, कहाँ पर है, कितने एकड़ ज़मीन में है, वो हम ज्योग्राफी क्लास में देख रहे हैं।
किस टूरिस्ट स्पॉट की क्या हिस्ट्री है वो हम हिस्ट्री की क्लास में देखेंगे। मतलब एक टॉपिक को जब हम अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, ये हमारा interdisciplinary curriculum होता है, ठीक है। अब इसको अगर हम एग्जैक्टली प्लान में लाना चाहें, हम ये चाहें कि हम interdisciplinary curriculum लाना चाहते हैं, तो वो किस तरीके से होता है, उसका दूसरा एग्जाम्पल आपके सामने है। एक बेंटले यूनिवर्सिटी है, बाहर की फॉरेन यूनिवर्सिटी है ये, ठीक है। इसमें क्या है, इन्होंने एक तरीका interdisciplinary curriculum का स्टार्ट किया, ठीक है, इन्होंने अपनाया। उसमें इन्होंने क्या किया कि एक टॉपिक है आपका एथेनॉल, आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा एथेनॉल के बारे में। तो एथेनॉल को इन्होंने पढ़ाने के लिए क्या किया कि एथेनॉल को ये पढ़ाना चाहते थे कि एथेनॉल क्या होता है, ठीक है, उसके बारे में बताना चाहते हैं। तो इन्होंने एथेनॉल से जुड़ी हुई एक यूनिट हर एक कोर्स में इंक्लूड कर दी। उन्होंने केमिस्ट्री में इंक्लूड कर दी, जिसमें एथेनॉल के क्या केमिकल रिएक्शंस होते हैं उनके बारे में बच्चों को पता चलेगा। उन्होंने इकोलॉजी में भी एथेनॉल से रिलेटेड एक यूनिट कर दी। उन्होंने इकोनॉमिक्स में भी, इंजीनियरिंग में भी, एनवायरमेंटल साइंस में भी, जियोलॉजी में, पॉलिटिकल, मतलब हर एक सब्जेक्ट्स में एथेनॉल से रिलेटेड एक यूनिट जो है इंक्लूड कर दी। जैसे बच्चा, students learn about what is involved in making ethanol by being tasked with making it as part of an environmental chemistry course. Chemistry के कोर्स में वो ये देखेगा कि एथेनॉल में क्या-क्या केमिकल्स मिले हुए होते हैं, किस तरीके से इसको बनाया जाता है, वो लाइव एक्सपेरिमेंट करेगा, ठीक है, एक्टिविटी करेगा, उसके थ्रू बच्चे को ये सीखने को मिलेगा, ठीक है। अब they perform cost benefit analysis for ethanol production and consumption in a micro economics course. अगर हम बात करते हैं कि वो एथेनॉल से कितनी प्रोडक्शन होती है, कितना उससे बेनिफिट्स होता है, कॉस्ट बेनिफिट क्या होता है, इन सभी चीज़ों को एनालाइज करना वो किसमें सीखेंगे, माइक्रो इकोनॉमिक्स में। टॉपिक एक था आपका एथेनॉल, टॉपिक एक था आपका एथेनॉल। उन्होंने एथेनॉल किस तरीके से बनाया जाता है, कौन सा केमिकल होता है, केमिस्ट्री में सीखा। एथेनॉल का कॉस्ट कंजम्पशन क्या है, कॉस्ट बेनिफिट्स क्या है, कंजम्पशन कितनी है, प्रोडक्शन कितनी है, उसके बारे में वो सीखेंगे माइक्रो इकोनॉमिक्स में। उसके बाद अर्न अबाउट, सॉरी यहाँ पर लर्न आएगा, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, learn about legislative process involved in energy production and use in a public policy course. मतलब इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक टॉपिक को आपने अलग-अलग सब्जेक्ट में अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा। आप ताजमहल के बारे में पढ़ना चाहते हैं, ताजमहल के बारे में हिस्ट्री में ने आपने ये पढ़ा कि ताजमहल की हिस्ट्री क्या है, कब बनाया गया था, किसने बनाया था, क्यों बनाया गया था, ठीक है, हिस्ट्री के बारे में पढ़ लिया। ज्योग्राफी की क्लास में आपने ये देखा कि ताजमहल जो है कौन से राज्य में है, ठीक है, कौन सी जगह पे है, उसको कितने एकड़ ज़मीन में है, उसका ज्योग्राफिकल क्या चीज़ें हैं, वो आपने ज्योग्राफी क्लास में पढ़ लिया, ठीक है, उससे कितना रिवेन्यू जनरेट हो रहा है ये आपने इकोनॉमिक क्लास में पढ़ लिया। तो ये होता है आपका interdisciplinary curriculum. जब एक ज़्यादा सब्जेक्ट्स को या जो आपके अलग-अलग डिसिप्लिन्स होते हैं उनको कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेट कर देते हैं, क्योंकि सभी सब्जेक्ट्स में आपको एक टॉपिक देखने को मिल रहा है जो कि सिमिलर है और उसके अलग-अलग पर्सपेक्टिव से देखने को मिल रहा है। तो जब बात आती है कि एक टॉपिक को हम अलग-अलग सब्जेक्ट में पढ़ रहे हैं या अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, तो वो होता है हमारा interdisciplinary curriculum.
अब आता है बात Integrated Curriculum की। ये यहाँ पर आप जो है इसमें डायग्राम देख सकते हैं interdisciplinary curriculum का, ठीक है। इसमें एथेनॉल के बारे में है, एथेनॉल से जुड़ी हुई जो यूनिट्स है वो उन्होंने जियोलॉजी में भी कर दी, इकोलो-, इकोलॉजी में भी कर दी, प्लांट बायोलॉजी में भी कर दिया, केमिस्ट्री में भी कर दिया, एनवायरमेंटल में भी कर दिया। अलग अलग सब्जेक्ट में बच्चे को एक ही टॉपिक के अलग अलग पर्सपेक्टिव देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। इससे क्या होगा कि बच्चा ज़्यादा इंटरेस्ट लेगा, इससे बच्चा ज़्यादा इंटरेस्ट लेगा। सिंपल सी बात है, बच्चे ने केमिस्ट्री में एक टॉपिक पढ़ा, इथेनॉल क्या होता है, ठीक है, उसने समझा, थोड़ा मज़ा नहीं आया उसको, थोड़ा बहुत जाना करा, जैसा भी है पढ़ लिया। अब जब हिस्ट्री में भी वो इथेनॉल से रिलेटेड टॉपिक देखा होगा, उसका इंटरेस्ट अपने आप ही आएगा, ठीक है। इंटरेस्ट अपने आप आएगा तो बच्चा अच्छी तरीके से पढ़ेगा, उसकी नॉलेज शेयर होगी, नॉलेज बढ़ेगी, ठीक है। अब नेक्स्ट हम चलते हैं एन Integrated Curriculum, एकीकृत पाठ्यक्रम। इसमें क्या होता है, इसमें हम सब्जेक्ट्स की लाइन को क्रॉस कर देते हैं। अलग-अलग सब्जेक्ट की अलग-अलग बाउंड्री होती है कि हिस्ट्री के क्लास में आप हिस्ट्री पढ़ोगे, ज्योग्राफी के क्लास में आप ज्योग्राफी पढ़ोगे, मैथ्स की क्लास में आप मैथ्स पढ़ोगे, इंग्लिश की क्लास में आप इंग्लिश पढ़ोगे। तो ये कुछ अलग-अलग सब्जेक्ट्स की अलग-अलग लाइन होती है, अंडरलाइंस होती हैं, ठीक है, बाउंड्रीज होती हैं। इन बाउंड्रीज को क्रॉस करके आगे चले जाना, सभी, अ, सब्जेक्ट्स को एक साथ मिला देना, यही आपका Integrated Curriculum होता है, ठीक है। इसके एक बार डेफिनेशन देखते हैं, फिर एग्जाम्पल भी देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं integrated curriculum is described as one that connects different areas of study by cutting across subject matter lines and emphasising of unifying concept. मतलब इसमें क्या होता है कि जो किसी भी सब्जेक्ट्स की बाउंड्रीज होती है उनको काटकर उनको एक कर दिया जाए, उनको इंटीग्रेट कर दिया जाए। इसका हम एग्जाम्पल क्या कहें, इसमें एग्जाम्पल ऐसा हो सकता है कि हम बच्चों को पढ़ाते टाइम कोई ऐसी एक्टिविटी कराएँ, कोई ऐसी यूज़फुल इंटरेस्टिंग एक्टिविटी करा रही हूँ जिस एक्टिविटी में बच्चा हिस्ट्री भी पढ़ रहा हो, कुछ ज्योग्राफी भी पढ़ रहा हो, कुछ सिविक्स के बारे में भी जान रहा हो, मैथ्स के बारे में भी जान रहा हो, इस तरीके के अलग-अलग चीज़ों को वो कर रहा हो सेम एक ही एक्टिविटी में। इसका बेस्ट एग्जांपल आप ले सकते हैं, आप b.Ed के स्टूडेंट से सेकंड ईयर में हैं तो सेकंड ईयर में आपको एक स्काउटिंग गाइड का कैंप कराया जाता है, ठीक है। स्काउट गाइड का कैंप क्या होता है, आपको पाँच से सात दिन का, दस दिन का आपका कैंप होता है। उसमें आपको अलग-अलग तरीके के काम कराए जाते हैं। उसमें आपको पूरे दिन का एक सिस्टम बताया जाता है कि पूरे दिन आपको इस तरीके से करना है। एंड के दिन जब लास्ट आपका एंड का दिन होता है आपका, जब आपका कैंप का लास्ट डे होता है, आप कुकिंग करते हैं, तो आपको कुकिंग के बारे में सीखने को मिल रहा है। बीच में जब कैंप चल रहा होता है कुछ प्रोग्राम्स कराए जाते हैं जिसमें आपको मान लीजिए ऐसा होता है, आपने देखा भी होगा, करा भी होगा कि आपके मान लीजिए पचास बच्चे हैं क्लास में, तो पचास बच्चों के अलग-अलग पाँच पाँच दस दस बच्चों के ग्रुप बना दिए, हर एक ग्रुप को एक स्टेट दे दिया और कहा गया कि तुम इस स्टेट से रिलेटेड कोई भी एक एक्ट प्रेजेंट करोगे यहाँ पर बच्चों के सामने। तो जब वो उसको एक एक्ट दिया गया कि आपको यूपी से रिलेटेड एक एक्ट करना है, आपको पंजाब स्टेट का एक एक्ट करना है। तो बच्चा क्या करेंगे, उस स्टेट के बारे में पढ़ेंगे। स्टेट के बारे में पढ़ रहे हैं ना, तो स्काउटिंग गाइडिंग कैंप करते हुए ज्योग्राफी के बारे में जान रहे हैं, ठीक है। उनके वहाँ का कौन सा एक्ट जो है फेमस होती है, क्या चीज़ फेमस होता है, कौन सा डांस फॉर्म फेमस होता है, बच्चे इस चीज़ के भी बारे में जानेंगे, ठीक है। तो मतलब एक्टिविटी एक है स्काउट गाइडिंग कैंप, लेकिन उसमें बच्चे अलग अलग चीज़ों को जान रहे हैं। बच्चे डांसिंग भी सीख रहे हैं, कोई स्किल है बच्चे में वो भी डेवलप होती है, बच्चे सिंगिंग भी कर रहे हैं, ठीक है। बच्चे कैंप फायर होता है तो उसमें भी खेल रहे होते हैं, बच्चे टेंट लगाना भी सीखते हैं, बच्चे एंड के लास्ट डे पर जो है कुकिंग भी करते हैं। तो मतलब ऑल ओवर जो है अधिक से अधिक सब्जेक्ट्स को उसमें इंक्लूड करने की कोशिश की जाती है। ये होता है integrated curriculum. इसमें होता क्या है, मेनली कुछ नहीं होता है, आपके करिकुलम पे मान लो आपके सब्जेक्ट्स पर चेंज नहीं होता, इसमें बस इतना फ़र्क होता है कि इसमें हम कोई भी एक ऐसी एक्टिविटीज़ बच्चों से कराते हैं, ऐसी एक्टिविटीज़ हम करवाते हैं जिसमें बच्चों के ज़्यादा से ज़्यादा सब्जेक्ट जो है ऐड हो सके। उस एक्टिविटी को करते करते बच्चा कुछ मैथ्स का काम भी करे, बच्चा कुछ हिस्ट्री का काम भी करे, बच्चा कुछ हिंदी का काम भी करे, इंग्लिश का काम भी करे, बच्चे को अपनी देश के बारे में भी पता चले, तो वो ऑल ओवर जो है अलग अलग सब्जेक्ट्स को एक साथ इंक्लूड करना, ये होता है आपका integrated curriculum. तो यहाँ पर आपको integrated curriculum और interdisciplinary curriculum क्या होता है, इनके बीच क्या डिफरेंस होता है, ये क्लियर हो गया होगा। integrated curriculum में क्या होता है कि हम एक एक्टिविटी बच्चों को कराते हैं और उस एक्टिविटी में ज़्यादा से ज़्यादा सब्जेक्ट्स को शामिल करने की कोशिश करते हैं। उस एक्टिविटी के थ्रू बच्चे जो है अलग अलग सब्जेक्ट्स के बारे में जानकारी लेते हैं, ठीक है। अब इंटरडिसिप्लिनरी क्या था, इंटरडिसिप्लिनरी में हमें एक टॉपिक पढ़ाना होता था, उस टॉपिक को बच्चा जो है अलग अलग पर्सपेक्टिव से पढ़ रहा होता है। बच्चा उस टॉपिक के हिस्ट्री में बच्चा उस टॉपिक की हिस्ट्री पढ़ेगा, ठीक है, ज्योग्राफी में उस टॉपिक की ज्योग्राफी पढ़ेगा। तो इस तरीके से वो होता है interdisciplinary curriculum. और जब हम एक एक्टिविटी करा रहे हैं उसमें सभी सब्जेक्ट्स इंक्लूड हो गए, वो आ गया आपका integrated curriculum, ठीक है। तो ये बात आपको मुझे लगता है कि आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। कोई भी Doubt रहे तो आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपका रिप्लाई करने की। और भी कोई टॉपिक हो जो आपको कंफ्यूजिंग लग रहा, और अगर कोई टॉपिक हो जो आपको लगता है कंफ्यूजिंग है और आपको वो क्लियर करना है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है और वीडियो बनाने के लिए मन करता है, ठीक है। तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ इसी तरह की और वीडियोज़ को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आने वाली वीडियो में। आज के लिए धन्यवाद।